तो दोस्तो स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में तो दोस्तो आज का इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ जितने भी स्लेंडर लगा हुआ है सारा स्लेंडर का नाम क्या है और कौन सा स्लेंडर क्या काम करता है तो इसी के बारे में आज हम बताने वाले है तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अब ला आइकन को फिरेस कर लिजे ताखि मैं जब भी वीडियो अपलोड करता हूँ सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुचे तो गैज वीडियो बहुत ही नौलेज़बल होने वाला है तो मैं बता दूँ कि जो नए नए अपरेटर बनने के लिए हेलफर करने के लिए मसीन पर गया है उसके लिए वीडियो है सबसे पहले मैं बता दूँ तो चलिए शुरू करते हैं ठीक है तो आप देख सकते हो थ्वान अजदीक से दिखा रहे हैं यह जो स्लेंडर आप देख रहे हो यह काला वाला स्लेंडर है यह जैसे मिती ख regulations करताई है ना मिती तो यह स्लेंडर की मदद से बाकेट खुरताई करता है तूइसे आप बखेट स्लेंडर ठीक है यह होगया बोकेड का स्लेंडर यह बालाथ घक है गाट मैं आपको स्लेंडर बोल सकते हो ताकि जैसे आप देख सकते हो मैंने खेत लेवल करते ही आ रहा हूं तो यह लेवल करने में मदद करता है यह जो डीपर स्लेंडर जो है इसे लेवल होता है तो इसे आप डीपर इसी तरह से आपको मैं दिखा दू गैज कि यह जो आप देख रहे हो यह इतना पूरा पॉर्शन जहां पर जैसी भी लिखा हुआ है यह है बूम इसे आप बूम बोल सकते हो और इसका स्लेंडर मैं आपको दिखा दू थोरा नज दिख से इसका स्लेंडर ए है ठीक है अंदर स्लेंडर और इसका मदद जैसे पूरा डीप लेते हो यानि पूरा अंदर खुदाई के लिए करते हो तो यह जो इसमें अपका माता है तो इसे आप बोल सकते हो, boom cylinder जो पूरा अंदर काम में आता है, यानि जितना आप गहरा खुदाई कर सकते हो, उसमें यह मदद करता है, तो इसे आप boom cylinder बोल सकते हो, ठीक है, उसी तरह मैं आपको बता दूँ गैज, यह दो cylinder जो देख रहे हो, एक right side का है, और एक left side का है, यह स्विंग का स्विंडर, जैसे आप मिटी उठा करके इस तरफ ले जाते हो, तो मतलब यह right side का स्विंग स्विंडर है, और वो जो white color का दिख रहा है, उस तरफ भी है, आपको नजदीक से दिखा दो, उस तरफ का, वो left स्विंग का है, तो यानि यह स्विंग का स्विंडर ह तो guys, आप इतना दूल में देख सबते हो, कितना स्विंडर है, एक, बॉकेट का, डीपर का दो, और भूम का तीन, तीन स्विंडर हो गया, और यह right side का स्विंग का, चार, और वो left वाले का, पांच, दोस्त, यहां तक तो पता चल गया, आपको स्विंग तक ठीक है, अब आपको दिखा रहा हूं, guys, आप देख सकते हो, यह जो देख रहे हो, यह है, एस्ट प्लाइजर, इसके अंदर भी slender होता है, और इसमें बहुत सारा कुछ होता है, प्लेट होता है, इनर लगा होता है, सारा कुछ होता है, लिकिन इसमें भी होता है, जो नीचे, वहां पे आप देख सकते हूं, लिवर के नीचे, वहां पे एस्टेपलाइजर जैक को ख़रा करने के लिए होता है, तो यहां से ए हो गया, यह राइट साइड का एस्टेपलाइजर हो गया, और ओ लेप्ट साइड का हो गया, ठीक है, guys, आपको मैं बता दूं, देख सकते हो, और उपर उठाने में मदद करता है, यह जो स्लेंडर है, और उसके साथ में सपोर्टर भी है, तो वो भी सपोर्टर है, यानि जो लोडर लोग करने का यह लोडर पूरा उपर करके, अगर कोई साभी फॉल्ट आता है मसीन में, तो यहां से आप लोग कर सकते हो, लोडर उपर क खुलने में और बंद होने में ये स्लेंडर मदद करता है ठीक है और ये स्लेंडर लोडर को ऊपर और नीचे करने में मदद करता है ये दोनों स्लेंडर ये स्लेंडर जो है उपर नीचे करने मदद करता है और इससे बोकेट खुलता है और बंद होता है ठीक है चलिए आप उस मैं इस तरफ लेके आया हूं तो थोड़ा धूफ है इसलिए किलियर नहीं आएगा ठीक है तो आप देख सकते हो गाईज मैं फिर भी नाज देख से दिखा रहा हूं यह जो बड़ा सा स्लेंडर दिख रहे हो बिल्कुल उसी तरह का है लेप्ट साइड का है देख सकते है यह जो है स्लेंडर और पिस्टन यह लोडर को पूरा ऊपर कर सकते हो नीचे कर सकते हूँ उसके लिए यह मदद करता है तो राहूर का मैंन्ट सण डर हो अगया ठीक है उसके बाडेख सकते हो उसका भी सपोर्टर दिया हो है पीचमें और यह जो आपको मैं फिर से बता रहा यह क्या काम करता है तो bucket खुलता है और मूरता है ठीक है तो उसके लिए है तो इसे आप loader का bucket slender बोल सकते हो ठीक है यह हो गया और फिलाल आपको मैं गिंति कर देता हूं कितना slender है एक दो और दो उस तरब चार स्लेंडर हो गया इधर लोडर में ठीक है चार एक इसके अंदर भी राता है जैक एस्ट प्लैजर के अंदर पांच छे साथ आठ नौँ दस ग्यारा ठीक है आप फिर से देख सकते हो बॉकेट स्लेंडर एक हो गया डीपर स्लेंडर दो हो गया और यह है बुम स्लेंडर तीन हो गया और यह दो हो गया दोनों स्विंग के लिए तो हो गया आप देख सकते हो चार पांच हो गया छे हो गया और उस तरब जैक स्लेंडर जैक का साथ हो गया ठीक है साथ हो गया आठ उसके बाद नो पूरा जैक का बता रहा हूं है आपको देख सकते हो 9 10 11 ठीक है इतना से रहता है और मैं आपको बता दूए अब मैं आपको सीखाने वला हूं और आपको बताने वला हूं जितना भी और नए ऑपरेटर भाया उसके लिए है कैसे आप खोल सकते हो और कैसे लगा सकते हो इस तरव का गेट क्योंकि नए-णए जो अप में तो आपको अधिस को मैं आपको भाइब बता रहे हैं कि उसका उसका भी ब सीटी नियुक्त रहता है यानि उसका development युट यानि उसका और फैले गिंदर जाया उस्ताज जी जो अटि तो को नोब फैले कि प्रेश यह सिर्टी बार्ट उसकशजी का रगार रहेगा, ठीक है। नीस को आप ऐसे घीच करके खोल सकते हूं ठीक है। इसको खुलने के बाद आपको अंदर आना है ते अंद में एल्डेर रर्वा militar रहा हूं जुआיל को भूलने के लिए तरह रहा हूं सथाई दूप है। जिसके बाद यहां से ऐसे खोल करके आप देख सकते हो इसको पूरा उस तरब मान पर उस दरम चेट से लॉखो गया और ये लोग खोलने के लिए क्या करना है तो आपको यह जो तेख रहे हो इसको ऐसे कर डियेना है लिकाज पाइब एकसे हैं तो यह तक अपना वीडियो पनाने कामmost जैसे आप लोग को कभी भी परिशानी ना हो अगर आपका उस्ताज बोल देगा कि जाओ डीपर डीपर स्लेंडर का पीर बूर स्टोक के आओ तो आपको पता नहीं रहेगा इसलिए मैंने बॉकट जितना भी स्लेंडर है मसीन के अंदर सब स्लेंडर का नाम भी बताया हूं औ तो गैज वीडियो को लाइक जरूर कर देना और वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा आप कमेंट में जरूर बोल देना ठीक है चलिए अभी तक इतना तक अपना वीडियो था बाइबाई और बुडबाई मिलते हैं अगले वीडियो पर बाई दोस्तों जय हिंद जय क्यों तो बाईबाए Baptist Duncan स sworn है जριह आप मsmजे कर देना पिले सी के या मिलते हैंनी दोस्तों color वीडियो थाउल अभी टा हैं बाई पते हैं वीडियो पर दीलते हैं अपने बाई अबदेे हैं याणन